नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चेनल रिव्यू बाजार में एक बार फिर से दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुपरिश्टार सनी देवल, सलमान खांद, करिश्मा कपूर और तबू की फिल्म जीत के लाइफटाइम बॉक्स आफिस कलेक्शन के बारे में और इस फिल्म का हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं सुपरिश्टार अजे देवगन और सुनी शेटी की फिल्म दिलवाले के बॉक्स आफिस कलेक्शन से और जानने वाले हैं दोस्तों कि इन दोनों ही फिल्मों में इंडियन नेट बॉक्स आफिस पर किस फिल्म ने ज़्यादा कमाई की और कौन रही आगे तो चलिए शुरुआत करते हैं देखते रहेगा पूरा वीडियो तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 90's के दोर में रॉमेंटिक फिल्मों का काफी चलन्जा था बॉक्स आफिस पर ओडियन्स को रॉमेंटिक फिल्म में ही ज़्यादा पसद आती थी जिसमें आपको रिवेंज ड्रामा भी देखने को मिले इस तरह की ही फिल्म थी जीत जिसके लीड में आपको बॉल्यूट के दो बड़े सुपरिस्टार्स नजर आये थे ये एक इंडियन एक्षन थ्रिलर फिल्म थी जिसे की डारेक्ट किया था राज कवर ने वहीं ये फिल्म साजित नाडेट वाला के बैनर तले बनी थी अगर बात की जाए यहाँ पर इस फिल्म के बॉक्स ओफिस कलेक्शन्स की तो 23 अगस्त 1996 को रिलीज हुई सुपरिस्टार सानी डेवल की इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ओफिस पर अपने पहले दिन 80 लाख रुपे की शानदार कमाई की इस फिल्म ने अपने पहले ही हपते में इंडियन बॉक्स ओफिस पर 4 करोड 34 लाख रुपे कमाई जो कि दोस्तो 1996 के हिसाब से एक ब्लॉक्बस्टर ओपनिंग थी बताते चले आपको कि इस फिल्म को ओडियेंस ने 22 शानदा रिव्यूज दिये थे सुपरिश्टार सनी देवल के किरदार को इस फिल्म में काफी पसंद क्या गया था जो कि आज तक का एक लेजेंडरिक किरदार है इस फिल्म का जो इडिया से नेट बॉक्स ओफिस पर टोटल कलेक्शन था वो रहाता 16 करोण 44 लाक रुपे का वही वल्ड वाइट बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने लगबग 29 करोण रुपे कमाए थे मातर 6 करोण के बलेट से बनी ये फिल्म इडियान बॉक्स ओफिस पर एक ब्लॉक्स ओफिस फिल्म साबित हुई थी बात किजा यहाँ पर फिल्म दिलवाले के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो दोस्तो ये फिल्म भी एक रिवेंज ड्रामा फिल्म थी इस फिल्म के लीड में आपको बॉल वूट के दो बड़े एक्शन सुपर स्टार्स सुनिश रेटी सार और अजे देवगण सर नजर आये थे दोस्तों बता दे आपको कि इस फिल्म को एडियन बॉक्स आफिस पार 4 फरवरी 1994 में रिलीस किया गया था और इस फिल्म को इडियन बॉक्स आफिस पर अपने पहले दिन 29 लाख रुपे की आपनिंग मिली थी इस फिल्म को भी ओडियन्स की तरफ से काफी अच्छे रिविउस मिले वही सुपरिश्टार अजे दोगवान और सुनिल शेटी की ये फिल्म उनके केरियर की सबसे ज्यादा पसंद की गई फिल्मों में से एक बनी इस फिल्म ने दोस्तों अपने लाइफटाइम बॉक्स आफिस पार 6 करोड तेटीस लाख रुपे की शानदार कमाई की वही इस फिल्म का जो वर्ल्ड वाइट पर टोटल बॉक्स आफिस कलेक्शन था वर आहा था लगबग 12 करोड रुपे का बयट था मातर इस फिल्म का 2 करोड रुपे इस तरह से दोस्तों ये फिल्म भी इंडियन बॉक्स आफिस पार एक सूपर हिट फिल्म साबित हुई थी अब गर इन दोनों ही फिल्मों का बॉक्स आफिस कमपैरजन क्या जाए तो सुपरिश्टार सनी देवल और सलमान खान की फिल्म ने इडियन बॉक्स आफिस पार लगबग 16 करोड रुपे कमाए वही सुपरिश्टार अजे देवन और सुलिशेट्टे की इस फिल्म ने कमाए थे लगबग 6 करोड रुपे इस तरह से आपर सलमान खान और सनी देवल अजे देवन की फिल्म से आगे हो चुके हैं आपको क्या लगता है दोस्तों इन दोनों ही फिल्मों में कौन सी फिल्म जादा अच्छी थी आप हमें अपनी राय कमेंट करना बिलकुल ना भूलिएगा और बॉक्स आफिस से जुड़ी हर अपडेट के लिए आपके अपने इस चैनल रिवीव बाजार को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा धन्यवाद